हेलो बच्चों, मैं सोनू जांगिड आपके लिए लेकर आई हूँ hindi कक्षा 3 की hindi पाठ 1 प्रभु विमल बने। ये एक कविता है, इसके रचयिता हैं रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जी को गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। रविंद्रनाथ टैगोर जी का जन्म 7 मई 1861 को कोलकाता में हुआ। रविंद्रनाथ जी बहुत ही विश्वविख्यात कवि थे, नाटककार थे, चित्रकार थे, संगीतकार थे और वे भारतीय साहित्य के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित थे। वे वे एशिया के प्रथम ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्होंने 2000 कविता गीत लिखे, आठ उपन्यास, आठ कहानी संग्रह उन्होंने लिखे। जो उन्होंने 2000 गीत लिखे थे उनमें से दो गीत उन्होंने लिखे भारत के राष्ट्रगान और बांग्लादेश का राष्ट्रगान। भारत का राष्ट्रगान तो आपको पता ही है, जन गण मन, और बांग्लादेश का राष्ट्रगान है आमार सोनार बांग्ला। अब बच्चों, ये कविता हम आगे प्रस्तुत करते हैं। इस कविता में गुरुदेव ने अपने लिए कुछ नहीं मांगा है, उन्होंने अपने देश के लिए ही मांगा है। इन्होंने अपने देश में रहने वाले लोगों के मन में और आपसी विचार, मन भाईचारा बना रहे और देश की मिट्टी। तो चलिए पढ़ते हैं। देश की माटी, देश का जल, हवा देश के, देश के फल, सरस बने प्रभु सरस बने। इसमें कवि प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि मेरे जो देश की मिट्टी है वो और जल, हवा और फल यानी कि वनस्पति वो सरस बने, यानी रस से परिपूर्ण हो, सरस बने, ऐसी उन्होंने ईश्वर से कामना की है। देश के घर और देश के घाट, देश के वन और देश के बाट, सरल बने प्रभु सरल बने। देखिए देश के घाट, घाट यानी होता है किनारा, नदी, नदी के जो किनारे होते हैं, नदी, सरोवर, इनके जो किनारे होते हैं ना जहाँ से पानी भरते हैं, तो वो है यहाँ घाट। और वन यानी पता ही है आपको, बाट यानी रास्ता।
सरल बने, बहुत आसान हो जाए। मेरे देश में रहने वाले लोगों के या निवास करने वाले जो लोग हैं उनके घर और किनारे और रास्ता है ना इतना सरल हो जाए कि वो, वो कहीं ना रुक सके, कहीं उन किसी चीज़ में उन्हें अटकल ना आए। इसलिए उन्होंने प्रभु से ये प्रार्थना की है। देश के तन और देश के मन, देश के घर के भाई बहन, विमल बने प्रभु विमल बने। देखिए गुरुदेव जी कहते हैं ईश्वर से कि मेरे देश में रहने वाले लोगों के मन और तन यानी शरीर और मन और तन से बिल्कुल स्वच्छ रहे, वो बिल्कुल स्वस्थ रहे, सॉरी बिल्कुल स्वस्थ रहे और उनमें भाईचारे की जो भावना है वो उनमें बनी रहे और विमल बने, प्रभु विमल बने, यानी कि विमल यानी अभी बताया था स्वस्थ, स्वस्थ, स्वस्थ बने, यानी कि मेरे देश में रहने वाले लोगों के मन और तन बिल्कुल साफ रहे और उनमें आपसी, अ, भाईचारा उनमें बना रहे, ऐसी उन्होंने प्रभु से कामना की है। और उन्होंने अपने लिए देखा, इस कविता में उन्होंने अपने लिए कुछ नहीं मांगा, उन्होंने अपने देश के लिए ही, अपने देश में रहने वाले लोगों के लिए ही उन्होंने कामना की है, देश के लिए ही उन्होंने मांगा है। तो बच्चों आपको ये कविता आपको समझ में आ गई होगी। एक बार हम फिर से पढ़ते हैं। देखिए इसमें कवि, कवि कहते हैं कि मेरे देश की मिट्टी और जल, हवा और फल बिल्कुल सरल बने, बिल्कुल सरस बने और मधुर से मधुरता रहे। और देश के जो घर है, देश के जो किनारे हैं, देश में जो वन है और बाट यानी कि रास्ते हैं, वो बिल्कुल सरल बने, ताकि मेरे देश में रहने वाले लोगों को कोई भी दिक्कत ना हो, कोई भी परेशानी ना हो। मेरे देश, देश के तन और मन, घर और भाई बहन विमल बने, यानी मेरे देश में रहने वाले लोगों के मन और तन बिल्कुल स्वस्थ, स्वस्थ रहे वो, और उनमें आपसी भाईचारा बना रहे, भाईचारा आपस में बना रहे। तो बच्चों ये कविता आपको समझ में आ गई होगी। इसके आगे हम चलते हैं। तो बच्चों आगे चलते हैं हम शब्दार्थ।
शब्द बोध यानी वर्ड पावर। सरस, सरस यानी क्या होता है? रस से परिपूर्ण, यानी रस से परिपूर्ण हो उसे हम सरस कहते हैं। घाट, घाट यानी किनारा, जैसे नदी का किनारा, सरोवर का किनारा, जहाँ पे पानी भरते हैं, पानी लेके आते हैं, नावें रुकती हैं, जा चलती हैं और रुकती हैं, तो उसे हम कहते हैं घाट यानी किनारा। वन यानी कि जंगल, माटी यानी कि मिट्टी, तन यानी शरीर, विमल यानी स्वच्छ, बाट यानी राह, रास्ता। तो देखिए बच्चों, यहाँ विमल दे रखा है, तो यहाँ विमल का मतलब है स्वच्छ, लेकिन जो कविता थी उसमें तन और मन दोनों दे रखे थे, तो तन कैसे रहेगा? तन रहेगा स्वस्थ और मन, मन के लिए होगा स्वच्छ। हमारा मन स्वच्छ रहे और तन रहे बिल्कुल स्वस्थ। ठीक है बच्चों, अब ठीक है। तो आइए बच्चों आगे पढ़ते हैं। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द पहचान कर खाली स्थान में लिखिए। तो देखो बच्चों, यहाँ दे रखा है देश और यहाँ दे रखा है देश, तो इन दोनों में से शुद्ध शुद्ध शब्द कौन सा है? तो इसमें देखिए यहाँ लिखा हुआ है देश, देश बिल्कुल शुद्ध शब्द है। तो ऐसे ही हम आगे नीचे करेंगे, यहाँ दे रखा है विमल और यहाँ दे रखा है विमल, तो इन दोनों में से शुद्ध शब्द कौन सा है तो वो यहाँ लिखेंगे हम। तो शुद्ध हुआ तो हम यहाँ पे लिखेंगे विमल, विमल। नीचे देखिए बच्चों, यहाँ दे रखा है सरस और ये है सरस, तो इसमें शुद्ध शब्द कौन सा होगा? सरस, यानी कि रस से परिपूर्ण, सरस। अब आगे दे रखा है प्रार्थना और ये है प्रार्थना, तो इन दोनों में से शुद्ध शब्द होगा प्रार्थना, जो हम सुबह करते हैं प्रार्थना। आगे देखिए, ये है प्रभु और ये है प्रभु, इसमें बड़े ऊ की मात्रा है और इसमें छोटे ऊ की मात्रा है, तो इसमें से शुद्ध हुआ प्रभु यानी कि भगवान।
ठीक है बच्चों, अब आगे देखते हैं वहन और बहन। इसमें कविता के अंदर जो शब्द है वो इसमें लिए गए हैं, यानी वहन तो होता है भार, वहन करना, और इसमें दे रखा है बहन, जो सिस्टर होती है ना बहन, तो इसमें वो दिया गया है। तो यहाँ पे शुद्ध शब्द होगा बहन। समझ में आ गया बच्चों? अब आगे चलते हैं, जल को क्या क्या कहते हैं, यानी कि पर्यायवाची शब्द। जल को क्या क्या कहते हैं? जल को कहते हैं वारी, अंबु, तोय भी कहते हैं, यानी कि ये जल के पर्यायवाची है। इसी तरह से हम नीचे दिए गए शब्दों में से अलग अर्थ वाले शब्द पर घेरा लगाकर पर्यायवाची पढ़िए। तो जैसे हवा है, हवा का पर्यायवाची क्या है? पवन और वायु। पावक पावक हवा का पर्यायवाची नहीं है, तो इस पे गोला लगाया है। तो देखिए बच्चों, हमने देखा ये हवा, हवा का पर्यायवाची पवन आ गया और ये वायु। पावक जो है वो आग का पर्यायवाची है, तो इस पे हमने गोला लगाया है। ऐसे ही घर, घर का पर्यायवाची है गृह, सदन, ये वदन है, ये पर्यायवाची नहीं है, ये घर का पर्यायवाची नहीं है, इसलिए हमने इस पे गोला लगाया। वदन का मतलब होता है मुख, तो घर के पर्यायवाची हो गए गृह और सदन। वन, वन के पर्यायवाची है कानन, कुंडल नहीं है वन का पर्यायवाची, जंगल है, तो हम इस पे लगाएंगे कुंडल पे। कुंडल वो होता है कान में पहनने वाला आभूषण, उसे हम कुंडल कहते हैं। तो वन का पर्यायवाची हो गया कानन और जंगल। अब आगे देखेंगे जल, जल का पर्यायवाची होता है नीर और पानी। वारिस जल का पर्यायवाची नहीं है, तो इस पे हम गोला लगाएंगे। तो ये वारिस है, वारिस पे हमने गोला लगाया है क्योंकि ये कमल का पर्यायवाची है। तो बच्चों ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे हम पढ़ेंगे अगले पार्ट में, अगले वीडियो के साथ में हम मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।